हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग इस video में समझने वाले हैं कि NOTEPAD को कैसे चलाया जाता है। NOTEPAD में हम लोग सिंपल लेटर या बोल सकते हैं या रिज्यूम को कैसे हम लोग create करते हैं। तो सबसे पहले इसे NOTEPAD को कैसे स्टार्ट करते हैं, तो स्टार्ट करने के लिए शॉर्टकट की का यूज भी कर सकते हैं, या तो सबसे पहले देखिए नीचे लेफ्ट साइड में सबसे बॉटम में सर्च बार है, उस पर क्लिक करना है NOTEPAD और इंटर मार देना है। NOTEPAD मेरा क्या होगा, खुल करके हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर दूसरा तरीके से आप यूज करना चाहते हैं तो विंडो के साथ आर बटन को प्रेस करना है और लिख देना है NOTEPAD और इंटर प्रेस कर दीजिएगा। देखिए मेरा NOTEPAD ओपन हो गया। दो तरीका हुआ। और तीसरा तरीका जानते हैं, विंडो में जाते हैं और विंडो में देखिए नीचे सर्च बार है, उस पर क्लिक करके NOTEPAD लिख दीजिए और इंटर कर दीजिए। देखिए NOTEPAD मेरा ओपन हो गया। तो NOTEPAD में सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इसमें होता है कि सिंपल लेटर यूज कर सकते हैं। सिंपल मतलब कहने का मतलब है कि इसमें ना सब स्क्रिप्ट लगेगा, ना सुपर स्क्रिप्ट लगेगा, ना स्ट्राइक थ्रू लगेगा। मतलब कि नॉर्मल जो होता है उसी से हम लोग लेटर को टाइप कर सकते हैं, रिज्यूम बना सकते हैं या कोई भी डॉक्यूमेंट को हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले समझते हैं कि जो NOTEPAD के सबसे जब फ्रंट दिखता है तो सबसे ऊपर में क्या होता है, टॉप में अनटाइटल जो लिखा हुआ रहता है उसमें NOTEPAD लिखा है। देखिए राइट साइड में क्लोज बटन है, मैक्सिमाइज बटन है और मिनिमाइज बटन है। उसके बाद सबसे राइट साइड में लेफ्ट साइड में आइएगा तो NOTEPAD लिखा हुआ अनटाइटल्ड। तो इसका मतलब है कि जब हम अपने डॉक्यूमेंट को सेव करेंगे, जिस नाम से सेव करेंगे वो अनटाइटल में दिखेगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले हम लोग को यहाँ पे एक पैराग्राफ लिखा हुआ होना चाहिए और NOTEPAD में फॉर्मूला लगा लगाना है is equal to R A N D और शिफ्ट के साथ ब्रैकेट को ओपन करना है। जितना पैराग्राफ आप लोग को चाहिए उतना क्लिक करके इंटर कर दीजिए, हो गया। अब कंट्रोल ए से इसे सेलेक्ट करके कंट्रोल सी से कॉपी कर लीजिए और फिर हम लोग को NOTEPAD में जाना है और NOTEPAD में जाने के बाद कंट्रोल we से क्या कर देना है, पेस्ट कर देना है। अब चलते हैं हम लोग आगे बताते हैं। ये जो दिख रहा है file edit format view help, ये क्या है, मेरा मेन्यू है, ठीक है। और जो नीचे दिख रहा है वो क्या है, मेरा स्टेटस बार। स्टेटस बार कहने का मतलब हम लोग इसे आगे पीछे करके देख सकते हैं, ठीक है।
अब चलते हैं हम लोग फाइल मतलब मेन्यू में। तो सबसे पहले क्या है मेरा फाइल मेन्यू। फाइल मेन्यू में जैसे क्लिक कीजिएगा तो क्या है, न्यू है, न्यू विंडो है, ओपन है, सेव है, save as, page setup, print और एग्जिट है। तो न्यू कंट्रोल एन के साथ अगर कीजिएगा तो न्यू हो जाएगा। न्यू कहने का मतलब है कि आप जैसे ही NOTEPAD हम लोग ओपन करते हैं तो कंट्रोल ए के साथ अगर कंट्रोल एन के साथ क्लिक कीजिएगा तो एक नया पेज खुल के आ जाता है। जैसे देखिए कंट्रोल एन जैसे ही करेंगे, देखिए बोल रहा है कि जो ये विंडो जो खुला हुआ मेरा कि do you want to save change to untitled, कि आप सेव करना चाहते हैं कि नहीं। अगर सेव करना चाहते हैं तो एस पे क्लिक कीजिए, मतलब सेव पे, और नहीं चाहिए तो डोंट सेव कीजिएगा। देखिए ऑटोमेटिक ये खत्म हो जाएगा। तो मतलब न्यू एक क्या हो गया, फिर से एक नया ओपन हो गया पेज। तो फिर से हम लोग क्या करेंगे, कंट्रोल भी से हम लोग पेस्ट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद उसके नीचे क्या है, न्यू विंडो। न्यू विंडो में क्या होता है, एक तो और मतलब मैक्सिमाइज विंडो खुल करके आ जाएगा। देखिए तो न्यू विंडो का मतलब समझ में आ गया। उसके बाद क्या है, ओपन। ओपन का मतलब क्या होता है कि यदि आप पहले से इसी में कोई डॉक्यूमेंट को बना करके सेव करके रखे हैं तो उसे हम लोग ओपन कर सकते हैं। तो इस पर क्लिक करना है, ओपन पे जाना है और इसमें डोंट सेव कर दीजिएगा। और फिर से आपका देखिए डॉक्यूमेंट का लोकेशन खुल गया कि आपका किस लोकेशन में आपका डॉक्यूमेंट सेव किया हुआ है, उसके ऊपर क्लिक करना है और ओपन कर देना है, वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं आगे। उसके बाद क्या है, सेव। सेव का मतलब होता है यूज कि बनाया गया डॉक्यूमेंट को हम लोग नाम से, अपने नाम से या किसी दूसरे के नाम से हम लोग क्या कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं। तो सेव पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा, देखिए आपका लोकेशन खुल के आ जाता है कि आप किस पे सेव करना चाहते हैं, विंडो डेस्कटॉप पे करना चाहते हैं या दिस पीसी में, मतलब जहाँ सेव करना है। उसके बाद नीचे लिखा हुआ फाइल नेम, फाइल नेम में अपना नाम डालिएगा या डॉक्यूमेंट का नाम डालिएगा। जैसे ही हम लोग यहाँ नाम को डालेंगे तो मेरा टाइटल बार में वही नाम शो करेगा। और सेव एज टाइप लिखा हुआ उस पर क्लिक करके आप यहाँ ऑल फाइल या डॉक्यूमेंट फाइल पे क्लिक कर देना है और यहाँ से सेव कर देना, ठीक है। तो सेव का यूज समझ में आ गया। उसके बाद चलते हैं हम लोग आगे सेव एज। सेव एज का यूज होता है कि बनाया गया सेम जो एक बार हम लोग सेव कर लिए जिस नाम से, उसी नाम से हम लोग दोबारा सेव कर सकते हैं, लेकिन क्या होगा, उसका लोकेशन को चेंज करना होगा। नाम सेम रखिए कोई दिक्कत नहीं, लेकिन यहाँ से आपको लोकेशन को चेंज करना होगा। पीछे मान लीजिए सेव किए हैं वो डेस्कटॉप पे किए हैं, तो जब सेव एज करेंगे तो डाउनलोड में करेंगे या पिक्चर में, कहीं भी हम लोग अदर लोकेशन में इसे सेव कर सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद है पेज सेटअप। पेज सेटअप का मतलब जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपका पेज का फॉर्मेट खुल के आ जाएगा कि आप पेज को किस तरह सेट करना चाहते हैं, पोर्ट्रेट में चाहते हैं कि लैंडस्केप में चाहते हैं। तो पोर्ट्रेट में क्या होता है कि हाइट इसका ज़्यादा रहेगा और लैंडस्केप में क्या है कि इसका चौड़ाई ज़्यादा रहेगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा हुआ लेटर साइज, यहाँ से ए फोर जो आपको चूज करना है, देखिएगा यहाँ उसका प्रीव्यू दिख जाता है। उसके बाद सोर्स में जो रखना चाहते हैं आप, यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पे देखिए आपका लेफ्ट साइड में कितना छोड़ा हुआ है मार्जिन 0.75, राइट साइड में कितना छोड़ा हुआ है तो 0.75, और टॉप और बॉटम में दोनों का एक एक छोड़ा हुआ। तो आप यहाँ से इसे रिसाइज को कर लीजिएगा कंप्लीट। उसके बाद यहाँ बता रहा कि हेडर और फुटर में कितना आप छोड़ना चाहते हैं, वो सिंपल यहाँ पे है, देखिए ऊपर में टॉप और बॉटम लिखा हुआ, यहाँ से हम लोग भी क्रिएट कर सकते हैं। तो पेज सेटअप में क्या करते हैं हम लोग कि पेज को सेट करते हैं कि आपको किस पेज में कार्य करना है, ए फोर, ए थ्री, है ना। तो यहाँ से समझ में आ गया। उसके बाद चलते हैं हम लोग आगे, प्रिंट बनाया गया हुआ जो मेरा डॉक्यूमेंट है उसको हम लोग प्रिंट करने के लिए कीबोर्ड से कंट्रोल पी कर सकते हैं, या तो डायरेक्ट क्या कर सकते हैं, फाइल में जाने के बाद प्रिंट पे क्लिक कीजिए। उसके बाद आपका प्रिंट का एक डायलॉग बॉक्स खुल के आ जाएगा। उसके बाद आप प्रिंटर कौन सा आप उस पर क्लिक करके प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आगे है एग्जिट। जैसे एग्जिट पे क्लिक कीजिएगा, ये मेरा विंडो जो खुला हुआ NOTEPAD का वो बंद हो जाएगा ऑटोमेटिक, ठीक है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो हम लोग क्लिक करके नहीं दिखाते, नहीं तो फिर इतना लिखा हुआ फिर से हम लोग को क्रिएट करना पड़ेगा। यहाँ तक किन्हीं को दिक्कत फाइल में तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा, और यदि आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद चलते हैं हम लोग आगे एडिट। एडिट में क्या है, अंडू है फर्स्ट में, ठीक है। तो अंडू का मतलब होता है कि जैसे मान लीजिए हम लोग अंडू बताने के लिए हम लोग पहले एक इसे सेलेक्ट कर लेते हैं, एक टेक्स्ट को, ठीक है, सेलेक्ट कर लिए और इसे कट कर देते हैं या कॉपी कर देते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए कट कर दिए तो वो लिखा हुआ टेक्स्ट मेरा क्या है, ऑटोमेटिक हट गया, ठीक है, वो कट हो गया। लेकिन हमको फिर से लाने के लिए फॉर्मेट में जाना, मतलब एडिट में, एडिट में जाने के बाद देखिए अंडू कर दीजिए, ऑटोमेटिक देखिए आ गया, सेलेक्ट हुआ आ गया कि नहीं, फिर से करके दिखाते हैं। मान लीजिए इतना हम लोग सेलेक्ट कर दिए, उसके बाद एडिट में जाना है और कट कर देना, ठीक है। लेकिन जो हम कट किए लेकिन हमको कट नहीं करना था, तो फिर हम लोग को एडिट में जाना है और एडिट में, एडिट में जाने के बाद अंडू कर दीजिए या तो कंट्रोल जेड प्रेस कर दीजिए कीबोर्ड से। तो यहाँ तो फिर से देखिए वो आ गया कि नहीं। तो फिर हम लोग को जाना एडिट में, अंडू और कट समझ में आ गया। उसके बाद देखते हैं कॉपी।
जैसे ही हम लोग किसी भी टेक्स्ट को सिलेक्ट करते हैं, ठीक है, सिलेक्ट करने के बाद अगर इसको कॉपी करना है तो एडिट में जाएंगे, देखिए लिखा हुआ कॉपी, या तो आप लोग अपना कीबोर्ड से कंट्रोल सी से कॉपी कर लीजिएगा, तो कॉपी कर लीजिए। उसके बाद जहां पेस्ट करना है माउस का बटन वहां प्रेस कर देना है, या तो कंट्रोल भी कीजिए या तो एडिट के माध्यम से हम लोग पेस्ट कर सकते हैं। देखिए कंट्रोल भी लिखा हुआ है या पेस्ट, उस पर क्लिक कीजिए, वो पेस्ट होते रहेगा। देखिए तो पेस्ट का यूज भी समझ में आ गया। उसके बाद क्या है कि डिलीट है, ठीक है। तो मान लीजिए ये टेक्स्ट को हम लोग सेलेक्ट कर लिए और हम लोग क्या किए कि बाय मिस्टेक हम लोग इसे लिखना नहीं था लेकिन हम लोग लिख दिए, तो सबसे पहले सेलेक्ट करना है, एडिट में जाना है, एडिट में जाने के बाद डिलीट बटन प्रेस कर दीजिए, ऑटोमेटिक वो डिलीट हो जाएगा पैराग्राफ, ठीक है। डिलीट के बाद क्या है मेरा सर्च विथ क्या है बिंग, देखिए इसका यूज क्या है, सेलेक्ट कर दिए। सेलेक्ट करने के बाद एडिट में जाना है, उसके बाद सर्च विथ कंट्रोल ई के साथ क्या करना है, सर्च करना है। तो देखिए मेरा इंटरनेट से संबंधित उसके बारे में खुल करके ओपन होके आ जाता है, ठीक है। तो हम लोग को इसे नहीं पढ़ना है, इसे छोड़ देना है, ये अलग अलग विंडो में यूज होता है, ठीक है। तो उसके बाद क्या है फाइंड। फाइंड का यूज है कि लिखा हुआ डॉक्यूमेंट का जो पैराग्राफ है उसमें हम लोग अगर कुछ लिखा हुआ है, जैसे किन्हीं का नाम लिखा हुआ है या कुछ सर्च करना है, तो हम लोग फाइंड में जाके क्लिक कीजिएगा। देखिए फाइंड में आप बोल रहा है कि आप फाइंड कीजिए, तो लिखा हुआ टेक्स्ट में आप क्या फाइंड करना चाहते हैं, मान लीजिए हम लोग क्लिक लिखा हुआ कहाँ पे, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, फाइंड कर देना है। फाइंड जैसे ही कीजिएगा तो यहाँ पे अभी डाउन पे क्लिक है, तो मान लीजिए कि डाउन में लिखा हुआ नहीं है तो अप कर दीजिएगा। अप करने के बाद फाइंड नेक्स्ट कीजिएगा। देखिए जहां लिखा हुआ है ऑटोमेटिक वो अपने से सिलेक्ट कर लेगा। देखिए हो गया। अब बोल रहा है कि कैन नॉट फाइंड क्लिक। अभी हम लोग अप किए थे तो ये ऊपर तरफ की ओर सर्च करते हुए जा रहा था, फिर अगर हम लोग डाउन कर देते तो वो नीचे तरफ, देखिए, और जहां पे मेरा क्लिक लिखा हुआ वो ऑटोमेटिक वो क्या कर रहे हैं, सेलेक्ट कर ले रहा है, ठीक है। उसके बाद चलते हैं आगे, एडिट में जाने के बाद क्या है फाइंड नेक्स्ट। फाइंड नेक्स्ट पे जैसे क्लिक कीजिएगा तो बोल रहा है कि कोई अदर वर्ड आपको फाइंड करना है तो फाइंड नेक्स्ट पे जाके क्लिक कर सकते हैं, लेकिन हम लोग एक ही बार में फाइंड नेक्स्ट कर लिए थे तो चलते हैं आगे, ठीक है। उसके बाद क्या है, फाइंड के बाद फाइंड प्रीव्यू कि जो हम लोग पीछे फाइंड किए थे वो क्या था, तो देखिए हम लोग क्लिक को फाइंड किए थे, फिर जाना है और चेक करना है कि हम लोग पीछे क्या हम लोग क्लिक किए थे, तो क्लिक सर्च क्या किए थे, क्लिक है ना। तो फिर से अगर जाना है फिर से देखना है तो देखिए हम लोग क्या सर्च किए थे, वहाँ पे फाइंड क्या किए थे, क्लिक। उसके बाद क्या है, रिप्लेस। रिप्लेस आप देखिए जो लिखा हुआ फाइंड वॉच, मतलब आप क्या फाइंड करना चाहते हैं। मान लीजिए हम कुछ दूसरा चीज फाइंड कर लेते हैं, मान लीजिए ईट। अब ईट के जगह पे हम लोग को क्या रिप्लेस करना है, तो मान लीजिए कोई नाम दे देते हैं, मान लीजिए इंडिया लिख दिए, ठीक है। अब जहां जहां मेरा ईट लिखा हुआ वहां वहां क्या हो जाएगा, इंडिया लिखा जाएगा। देखिए रिप्लेस कीजिएगा तो क्या होगा, वो वर्ड ऑटोमेटिक वहां पे रिप्लेस हो जाएगा। लेकिन फाइंड कीजिएगा तो पहले दिखाएगा कि ईट मेरा कहाँ पे लिखा हुआ है। देखिए अब जहाँ पे ईट लिखा हुआ वहां पे ऑटोमेटिक क्या लिखा जाएगा, इंडिया, ठीक है। तो हम लोग रिप्लेस करते हैं, देखिए जैसे ही रिप्लेस करेंगे तो क्या हुआ कि अभी ईट था और मेरा क्या हो गया, इंडिया हो गया। और अगर रिप्लेस ऑल पे क्लिक कीजिएगा तो अभी मेरा तो सिंगल जगह पे था, क्योंकि मेरा कर्सर जो हम यहाँ से फाइंड किए तो सिलेक्ट यहाँ पर था, इसलिए अगर रिप्लेस ऑल कर देंगे तो सभी जगह क्या होगा, ऑटोमेटिक रिप्लेस ले लेगा। देखिए अभी देखिए कहाँ पे था, अभी इंडिया आ गया है ना। और देखिए जहां जहां मेरा ईट था वहां ऑटोमेटिक इंडिया ले लिया। फिर देख लेते हैं कि इंडिया कहाँ कहाँ लिखा हुआ है, तो फिर से हम लोग को फाइंड करना होगा और फिर यहाँ लिख देना हम लोग को इंडिया और सर्च मारना। देखिए फाइंड नेक्स्ट, देखिए जहाँ पे ईट था ऑटोमेटिक क्या हो गया, वहां पे हम लोग को इंडिया ले लिया। ईट जहां जहां पे था ऑटोमेटिक इंडिया ले लिया, ठीक है। तो यहाँ तक किन्हीं को दिक्कत, चलते हैं आगे। उसके बाद क्या है, रिप्लेस के बाद गो टू। गो टू का ऑप्शन इसलिए यहाँ पे दिया हुआ है कि आप किस लाइन पे जाना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए बहुत सारा पैराग्राफ लिखा हुआ तो बहुत लाइन हो जाएगा ना, तो एडिट में जाएंगे और अगर किसी लाइन पे जंप करना है तो गो टू पे जाएंगे या कंट्रोल जी कर देंगे। आप किस लाइन में जाना है, जैसे मान लीजिए हम लोग को सेवन लाइन या तो एट लाइन पे जाना है, उसके बाद गो टू पे क्लिक कीजिएगा। वो बोल रहा है कि आपका पैराग्राफ एट लाइन तक नहीं लिखा हुआ, तो फिर से हम लोग कट करते हैं और एडिट में जाने के बाद गो टू पे क्लिक करते हैं। उसके बाद हम लोग फाइव क्लिक कर देते हैं और जैसे ही हम लोग गो टू पे क्लिक करेंगे वो फिफ्थ लाइन में ऑटोमेटिक उसका कर्सर ब्लिंक करने लगेगा। देखिए फाइव लाइन में आ गया, जैसे one two three four five हो गया कि नहीं। उसके बाद फिर से एडिट में जाने के बाद गो टू पे जाएंगे और अगर फोर लाइन हम लोग को चाहिए तो क्लिक करके फोर पे क्लिक कर देंगे।
और गो टू पे कीजिए। देखिए अभी फोर्थ लाइन पे मेरा क्या हो गया, कर्सर ब्लिंक करने लगा। उसके बाद आगे क्या है, सेलेक्ट ऑल। सेलेक्ट ऑल मतलब कि लिखा हुआ जो आपका पैराग्राफ है वो एक बार में सेलेक्ट हो जाएगा। या तो कंट्रोल ए कीजिए या तो एडिट में जाइए और यहाँ से सेलेक्ट ऑल कर दीजिए। देखिए ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो गया पूरा। उसके बाद अगर डिलीट बटन प्रेस करना है तो डिलीट बटन प्रेस करके एक बार में इसे हटा सकते हैं, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे। एडिट के बाद क्या है, time and date. Time and date दिया हुआ है कि आप जिस टाइम बना रहे हैं डॉक्यूमेंट को क्रिएट कर रहे हैं उसी टाइम को ये ऑटोमेटिक क्रिएट कर लेता है। तो एडिट में जाना है और टाइम एंड डेट पे क्लिक कर देना। देखिए जो टाइम हो रहा है और जो डेट है वो ऑटोमेटिक फिट ले लेता है। हाँ ध्यान रखिएगा जहां आपका कर्सर ब्लिंक कर रहा है वहीं पर होगा। जैसे मान लीजिए अभी मेरा कर्सर यहाँ ब्लिंकिंग कर रहा है, ठीक है। उसके बाद एडिट में जाना है और जैसे ही डेट एंड टाइम पे क्लिक करेंगे वो ऑटोमेटिक वहीं ले लेगा जहां मेरा कर्सर ब्लिंक कर रहा था, ठीक है। उसके बाद क्या है, फॉर्मेट में। फॉर्मेट में क्या है, वर्ड रैप। वर्ड रैप कहने का मतलब है कि जब हम पैराग्राफ में लिख रहे थे तो यहाँ पे देखिएगा कि जब तक, जब यहाँ हम लोग आ जाने के बाद क्या होगा कि मेरा जैसे हम लिखेंगे तो यहाँ जो वर्ड लिखते हैं वो छुपने लगेगा, ठीक है। देखिए हम जैसे ही लिख रहे हैं कुछ तो मेरा जो टेक्स्ट है वो कहाँ चला जा रहा है, सब साइड में, पता नहीं दिख नहीं रहा, ठीक है। और इसे आगे जैसे मान लीजिए और कुछ लेते हैं, देखिए मेरा जो राइट साइड से जो वर्ड जा रहा है वो सब क्या हो रहा है, मेरा छिप जा रहा है, ठीक है। तो इसे अनहाइड करने के लिए हम लोग फॉर्मेट में जाएंगे और वर्ड रैप पे जैसे ही क्लिक करेंगे जितना पैराग्राफ लिखे थे ऑटोमेटिक ये मेरा पेज में ले लेगा। देखिए अभी जितना लिखे थे अभी उतना नहीं दिख रहा था कि नहीं, अभी पांच लाइन में दिख रहा था। देखिए one two three four five line में दिख रहा था। डेट और टाइम को छोड़िए। उसके बाद फॉर्मेट पे क्लिक कीजिएगा, जैसे ही वर्ड रैप पर क्लिक कीजिएगा तो ऑटोमेटिक जो हम लोग को टेक्स्ट छुप रहा था वो ऑटोमेटिक आ जाता है, ठीक है। उसके बाद क्या है, फ्रंट मतलब फॉन्ट, सॉरी फॉन्ट में क्या होता है कि इसमें सिंपल फॉन्ट है, यहाँ से हम लोग बोल्ड कर सकते हैं, इटैलिक कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन इसमें underline, strike through, subscript, superscript, grow font, shrink font का यूज नहीं कर सकते क्योंकि एक ये सिंपल सॉफ्टवेयर है, तो इसमें सिंपल लेटर से ही हम लोग किसी भी रिज्यूम को, डाटा को क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। फॉर्मेट में जाने के बाद फॉन्ट, फॉन्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ से आप लोग का पेज का मतलब क्या है, आपका टेक्स्ट का साइज है, जितना आप लेना चाहते हैं यहाँ से ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ क्या है कि रेगुलर में है इटैलिक, बोल्ड, यहाँ से बोल्ड कर सकते हैं। जैसे ही बोल्ड पे क्लिक कीजिएगा ये ऑटोमेटिक मेरा सभी जो टेक्स्ट है यहाँ पे लिखा हुआ बोल्ड हो जाएगा। देखिएगा है ना, हो गया बोल्ड। तो फॉर्मेट में जाने के बाद यहाँ से हम लोग फॉन्ट में जाके इसका फॉन्ट का साइज चेंज कर सकते हैं, है ना। जो आपको इच्छा है यहाँ जिस तरह का उस तरह आप क्लिक कर लीजिएगा, यहाँ से ओके कर दीजिएगा, है ना, ऑटोमेटिक ये सेलेक्ट ले लेगा, सेलेक्ट नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ तक इन्हीं को दिक्कत। उसके बाद चलते हैं व्यू। व्यू में क्या होता है, व्यू मतलब होता है देखना। तो जैसे ही व्यू पे क्लिक कीजिएगा तो देखिए है जूम। जूम में क्या है, जूम इन, जूम आउट और रिस्टोरेंट बाय डिफॉल्ट, ठीक है। तो जूम, जूम इन से क्या होता है मेरा कि जो लिखा हुआ जो मेरा टेक्स्ट है, मतलब पेज का जो साइज है वो ऑटोमेटिक क्या होगा, जूम होते जाएगा। देखिए पेज जूम हो रहा है तो आपको देखिए किस तरह दिखने लगेगा उसमें। तो यहाँ से हम लोग पेज को जूम कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जूम आउट पे क्लिक करने के बाद क्या होगा, ये जूम हो जाएगा, मतलब कि जूम आउट मतलब ये छोटा होने लगेगा। या तो आप माउस से क्या करना है, कंट्रोल के साथ माइनस बटन को प्रेस करना है। क्या हुआ, ये जूम आउट हो गया। और जूम इन करने के लिए कंट्रोल के साथ प्लस प्रेस करते रहिए, ये देखिए इसका साइज में भी काफ़ी चेंजिंग आ जाएगा, ठीक है। और अगर फिर से हम लोग को छोटा करना है तो देखिए कंट्रोल के साथ माइनस प्रेस कीजिएगा तो जूम आउट होगा, और जूम इन करने के लिए कंट्रोल के साथ प्लस प्लस क्लिक करना है। और रीस्टोर का मतलब होता है जो 100% मेरा बाय डिफॉल्ट दिया हुआ रहता है, देखिए यहाँ स्टेटस बार में 110% अभी दिख रहा है। जैसे ही हम क्लिक करेंगे रिस्टोर बाय डिफॉल्ट जूम तो देखिएगा ऑटोमेटिक 100% हो जाएगा। देखिए अभी 110 था, अभी 100% आ गया कि नहीं, तो ये मेरा बाय डिफॉल्ट 100% रहता है, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया सभी को। उसके बाद क्या है, स्टेटस बार। स्टेटस बार पर जैसे ही अनचेक हटा दीजिएगा तो जो अभी दिख रहा है 100% वो अभी अनहाइड हो गया, ठीक है। हाइड हो गया तो फिर उसे अनहाइड करने के लिए स्टेटस में जाएंगे और क्लिक कर देंगे। देखिए मेरा दिख रहा है कि 100% है, ठीक है। तो ये मेरा क्या होता है, ये मेरा स्टेटस बार होता है। उसके बाद हेल्प पे क्लिक कीजिएगा तो ये मेरा विंडो से रिलेटेड खुल जाता है। व्यू मतलब व्यू हेल्प पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो ये NOTEPAD के बारे में बताएगा कि NOTEPAD क्या है, ठीक है। तो हम लोग सिंपल ही समझ गए थे कि NOTEPAD is a window based program, it is used to simple letter, simple word, simple sentence and any digit in our document. It is also used to create resume, biodata, notes in simple style, ठीक है। और इसका एक्सटेंशन कोड होता है dot T X T. Extension code कहने का मतलब है कि जिस तरह आप लोग फोटो को क्लिक करते हैं तो जब आप उसको व्यू में देखते हैं, है ना, तो दिखता है कि ये पाँच एम बी का है। पाँच एम बी के बाद नीचे देखते हैं के बी में लिखा हुआ है तो जे पी जी फॉर्म लिखा होता है। अगर वीडियो डाउनलोड करते हैं तो एम पी फोर लिखा रहता है, ठीक है। तो ये मेरा एक्सटेंशन कोड है। तो कोई भी पूछेगा या किसी भी ऑनलाइन एग्जाम में या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछता है कि NOTEPAD का एक्सटेंशन कोड क्या होता है, तो क्या होता है, डॉट टी एक्स टी, जैसे Ms paint का होता है dot B M P, J P G, ये सब होता है कि नहीं, तो वो क्या होता है, एक्सटेंशन होता है। तो हेल्प पे जाने के बाद वही उसका व्यू दिखता है। सेंड फीडबैक बोल रहा है कि आपको NOTEPAD कैसा लग रहा है, तो यहाँ से हम लोग इसको फीडबैक दे सकते हैं, ठीक है। तो ये NOTEPAD का क्या हो जाता है, उसका एक हब खुल जाता है फीडबैक का। तो पूछेगा कि आपको NOTEPAD चला के कैसा लगा, तो यहाँ से आप लोग ईमेल आईडी के थ्रू आप उसको फीडबैक दे सकते हैं। फिर हेल्प में जाते हैं, उसके बाद क्या है, अबाउट NOTEPAD, फिर वही है कि ये कौन सा NOTEPAD कौन सा है, तो विंडो टेन है, तो उसी के, उसी से रिलेटेड क्या है बताता है कि ये विंडो किस पर, विंडो टेन है, विंडो सेवन है, विंडो इलेवन है, तो ये मेरा बताता है कि विंडो है, ठीक है। उसके बाद एक्सटेंशन कोड से समझ गए होंगे, ठीक है। तो NOTEPAD में हम लोग क्या करते हैं, इसमें सिंपल टेक्स्ट को यूज करते हैं, इसमें कोई मतलब कि अधिक इसमें चेंजिंग नहीं ला सकते हैं, जैसे सब स्क्रिप्ट, सुपर स्क्रिप्ट, जिस तरह इसका मतलब कि स्ट्रॉन्ग वर्जन कौन सा है, तो सबसे लो वर्जन मेरा होता है NOTEPAD, उसके बाद इससे थोड़ा सा और स्ट्रॉन्ग होता है वर्डपैड, और सबसे स्ट्रॉन्ग बोलिएगा तो जो पूरा विश्व में चलता है वो क्या है मेरा Ms word। तो Ms word में हम किसी तरह का भी ग्राफिक को डिजाइन कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए subscript, superscript, grow font, shrink font, strike through, है ना, ये सब हम लोग Ms word में पढ़ेंगे, ठीक है। तो अगर video अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अधिक से अधिक सपोर्ट कीजिए, ताकि हम और video आप लोग को इसी तरह प्रोवाइड करते रहेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, इसके लिए थैंक यू।